नमस्कार, मेरा नाम है प्रमेंद्र सिंह सिरोही और पेशे से हूँ एक सिविल इंजीनियर। आज फिर वही पुरानी घटना हम फिर से लेके आ गए हैं। पाँच दिसंबर 2021 की ये घटना है, जो मैंने बताया था आपको कि हमारे एक फौजी भाई नायक सूबेदार राजीव कुमार के घर पे एक छोटा सा प्रोग्राम था और उस प्रोग्राम के अंदर पुलिस ने जो है पंगेबाजी करके ज़बरदस्ती और उसके साथ रिश्तेदारों को उठा लिया था। अब देखिए, ये रिश्तेदार रिश्तेदार भी ऐसे थे कि एक उनका बहनोई वो सीआरपीएफ में थे और एक उनका भाई वो उत्तर प्रदेश पुलिस में थे और एक वकील है और अन्य तीन किसान हैं जो बेचारे खेती करते हैं। और तीनों के ऊपर झूठे मुकदमे दायर करने के बाद में, इससे पहले भी आप हमारी वीडियो देख चुके होंगे, इन लोगों को 20 दिन तक पुलिस ने जेल में सड़ाया और उसके बाद में जो है इनकी जमानत हो गई थी पिछली 24 दिसंबर को और अभी सब अपनी ड्यूटी पे पहुंच गए हैं। लेकिन ना तो पुलिस ने अभी तक झूठा मुकदमा वापस लिया, हालांकि ये केस जो है अदालत में चल रहा है, लेकिन अदालत में क्यों चल रहा है भाई? अगर पुलिस अपना केस वापस ले लेगी तो मामला खत्म हो जाएगा। तो ना तो अभी तक पुलिस ने वो मामला, झूठे मामले वो वापस लिए हैं, ना ही उन दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ उन्होंने कोई कार्रवाई की है। और वो सोच रहे हैं कि शायद ये धीरे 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 मामला जो है ठंडा पड़ता चला जाएगा। देखिए, मैं पुलिस प्रशासन को यह बता देना चाहता हूं कि कुछ गंदी मछलियां जो पूरे तालाब को गंदा कर रही हैं, प्लीज उन्हें बचाने की कोशिश मत करो। योगी पुलिस बहुत अच्छा काम कर रही है, लेकिन जब कुछ लोग ऐसी पुलिस को बदनाम करने के लिए कुछ ऐसा काम करते हैं तो उनको बचाना बिल्कुल भी आप कोशिश मत कीजिए, वरना आपके अपने हाथ भी गंदे इसमें हो सकते हैं। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि तीन दोषी पुलिसकर्मियों को बर्खास्त होने हैं ये नौकरी से, बिल्कुल बर्खास्त। आपने हमसे कहा था कि भाई जांच चल रही है और जांच में लगते हैं पंद्रह दिन। तो मैं अपने प्रभाकर चौधरी साहब से कहना चाहूंगा कि 10 दिसंबर को आपने मुझे एक पीली पर्ची थमा दी थी कि जी पंद्रह दिन जांच में लगते हैं, जांच के बाद हम आदेश देंगे। आज कितने दिन हो गए हैं? आज हो गए हैं लगभग तीस दिन। तीस दिन में भी आपका कुछ फैसला साफ नहीं हुआ। प्रभाकर साहब देखिए, ये जो डिजिटल इंडिया है ना, ये बहुत चेंज हो गया है। पहले वाले मामले अब मत चलो कि धीरे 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 एक एक धारा हटा देंगे और मामला हम अपने लोगों को बचा लेंगे ना। हमारा एक पायलट सीमा के उस पार गिरा था, भूलो मत, ज्यादा पुरानी बात नहीं है। और कितने दिन में बाहर आ गया था? तीन दिन के अंदर। तो इसलिए मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है, परसों सोमवार दस तारीख, दस जनवरी को मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से यह अनुरोध करूंगा कि मेरठ कॉलेज के सामने सब इकट्ठा हों। उसमें ज्ञापन हम अपने प्रभाकर चौधरी साहब को देंगे। उनकी नींद से, जो अभी वो नींद में है कुछ, वो नींद उनकी खुल नहीं रही, समझ में नहीं आ रही क्यों नहीं खुल रही। अरे भाई, आप एक यंग आईपीएस ऑफिसर हो, आपसे हमें बहुत उम्मीद है, और आप ऐसे कल पिंटों को बचाने की कोशिश कर रहे हो जिन्होंने पुलिस की बिल्कुल इज्जत को तार तार कर दिया है। भाई कुछ तो सोचो, आपको सोचना पड़ेगा, आप सोचिए। दस तारीख को मैं सभी फौजी भाइयों से, जो रिटायर फौजी भाई हैं, उनसे भी अनुरोध करूंगा, और मैं अपने किसान भाइयों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई ये जो पूरी टीम गई थी ना सात लोगों के अंदर, इसमें तीन भाई किसान भी थे। <laughs> समझ रहे हो कि जो पुलिस वालों की हाथ जोड़ से रिक्वेस्ट कर रहे थे ना वो कि शर्मा जी सॉरी, बच्चों से गलती हो जाती है, वो किसान ही था। जो पुलिस से रिटायर है, मैं उनसे भी अनुरोध करूंगा, क्योंकि देखो एक भाई जो हमारा बीस दिन वो जेल में रहा ना, वो शाहजहानपुर में, शाहजहानपुर से आया था डाक लेके दिल्ली। लेकिन मैं ये तारीफ करूंगा शाहजहानपुर के एसएसपी साहब को, मैं हाथ जोड़कर धन्यवाद करूंगा कि पूरी घटना को सुनने के बाद में उस, उन्होंने उसको बहाल भी कर दिया है और उसके पैसे वैसे का भी हिसाब किताब कर दिया है। लेकिन हमारे प्रभाकर साहब की अभी नींद नहीं खुल रही भाई, समझ में नहीं आ रही आपको, एक महीना हो गया, अब तो कम से कम ध्यान दो। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है और मेरी वकील भाइयों से भी गुजारिश है, क्योंकि हमारा एक वकील भाई भी जो अंदर गया है ना, उसके साथ बहुत बदतमीजी करी है पुलिस ने भाई, सबसे ज्यादा बदतमीजी उसी से करी, वो बेचारा हाथ जोड़ता रहा। आप, आपने वीडियो में देखा होगा अच्छी तरीके से कि वो किस तरीके से बोल रहा है, जी आपका बच्चा हूं, आपकी बेल नहीं लेता हूं मैं वहां पे। देखिए आप उस वीडियो को दोबारा, और उसके साथ बदतमीजी हुई है गाड़ी में। तो मैं अपने वकील भाइयों से भी कहूंगा, जितने भी रिटायर अपने पुलिस वाले लोग हैं उनसे भी कहूंगा कि ऐसी गंदी मछलियों को बर्खास्त करने करवाने के अंदर हमारे अपने पार्क में पहुंचे मेरठ कॉलेज के सामने। नमस्कार।